Hello everyone, welcome to electrical department. आज के सेशन में हम लोग indian electricity rule को देखेंगे। यह हमारा चौथा सेशन है। आज के इस टॉपिक में हम लोग जितने भी indian electricity rule, मतलब कि रूल्स ऑफ indian electricity जितने भी हैं उसको पूरा डिटेल में देखेंगे और उसके सभी जितने भी कॉन्सेप्ट हैं उसको डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। इसमें सभी रूल्स को हम पूरा डिटेल में देखेंगे। तो आपको बता दें इसके पहले भी IMRE सब्जेक्ट के बाकी लेक्चर्स आ चुके हैं, आप लोग उसको देख लीजिए। और आपको बता दें indian electricity rule जो टॉपिक है ये काफ़ी लंबा टॉपिक है, मतलब कि टोटल रूल जो है आप समझ सकते हैं 146 रूल है। तो इस 146 रूल को बताने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो इसके दो चार वीडियो आएंगे। तो यह आज का आपका पहला सेशन है, इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट रूल देखेंगे, बाकी जो रूल होंगे उसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो अब हम देखते हैं कि indian electricity rule पहले होता क्या है, क्योंकि आप लोग ये पहली बार सुन रहे होंगे कि indian electricity rule क्या होता है। तो हम पहले देखते हैं कि what is Indian electricity rule. देखिए, जिस प्रकार से एक इंडस्ट्री में हमने आपको बताया था कि जैसे एक इंडस्ट्री होता है तो उसमें क्या होता है, सेफ्टी रूल बनाए जाते हैं। तो सेफ्टी रूल इसलिए बनाया जाता है ताकि उस इंडस्ट्री में जो भी इक्विपमेंट लगे हैं, जैसे मशीन हो गया, विभिन्न प्रकार की मशीनें लगी होती है, तो उस मशीन के और उसमें जो श्रमिक कार्य करते हैं उनकी सुरक्षा हो सके। तो उसी प्रकार से अगर आप इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित कोई वर्क कर रहे हैं तो institute of electrical engineer engineering ने इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित कुछ रूल बनाए हैं। तो एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर को इन नियमों को ध्यान में रखकर इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित जो भी कार्य है वो करना चाहिए ताकि किसी भी प्रकार की दुर्घटना न हो। देखिए, ये रूल इसलिए बनाया गया है ताकि दुर्घटना न हो, इसलिए भी बनाया गया है। और इसके अलावा इस ये रूल जो है इसलिए बनाया गया है ताकि विद्युत से संबंधित जितने भी कार्य होते हैं, जैसे कि मान लीजिए विद्युत सप्लाई हो गया, कोई मशीन बनाया जा रहा है, तो उनका जो स्पेसिफिकेशन होगा वो एक मानक के अनुसार, मतलब कि आईएसआई इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन जो होता है, उन्होंने ये रूल बनाया कि इसके अनुसार कोई भी चीज़ होगा, विद्युत से संबंधित कोई भी कार्य होगा, इस रूल के अनुसार किया जाना चाहिए, ताकि कोई भी काम अगर हम करें तो वह काम जो हो उस पूरी तरह से हो सके, जिस काम के लिए उसे बनाया जाएगा उसको वह अच्छी तरह से पूरा कर सके। तो इसीलिए indian electricity rule बनाया गया है। और इस indian electricity rule में कितने टोटल कितने रूल है, टोटल नंबर ऑफ रूल है 146 रूल इस indian electricity rule में है। और कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बता दें indian electricity rule के बारे में। तो ये जो indian electricity rule है इसको हम साधारणतः बोलते हैं IE rule, IE rule 1956। इसको 1956 इसलिए बोलते हैं, देखिए जो ये indian electricity rule होता है, जो रूल है यह इंडियन IE rule जो है, IE Rule 1910 के अंडर सेक्शन एक्ट जो है 37 के अंतर्गत आता है। तो मतलब कि यह इंडियन इलेक्ट्रिसिटी जो एक्ट है एक, एक उन्नीस सौ दस के इंडियन अंडर सेक्शन 37 के अंतर्गत आता है। और ये इंडियन इलेक्ट्रिसिटी जो रूल है हमको गाइडलाइन प्रदान करता है जनरेशन के बारे में, जनरेशन के बारे में, ट्रांसमिशन के बारे में और सप्लाई और किस प्रकार से हमको इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक का यूज़ करना है इसके बारे में हमको गाइडलाइन प्रदान करता है। और इस indian electricity रूल में टोटल नंबर ऑफ रूल जो है वो है 146 रूल है। तो इतना इंपॉर्टेंट चीज़ आप, आप लोगों को हमने बता दिया कि indian electricity रूल इसलिए बनाया गया है ताकि कोई भी चीज़ इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित बनाया जाए तो उसके लिए एक मानक हो। और इसके अलावा अगर हम रूल को फॉलो किया जाता है, indian electricity रूल को फॉलो करते हैं तो कोई भी किसी प्रकार की दुर्घटना न हो, इसलिए indian electricity रूल बनाया गया है। तो इसमें टोटल नंबर ऑफ रूल जो हमने बताया आपको 146 है। अब इसमें हम वन बाय वन करके सभी रूल्स को देखेंगे और कौन सा रूल किस किसके बारे में बताता है ये सब भी देखेंगे। तो अब हम रूल नंबर 28 से इसका शुरुआत करते हैं। तो रूल नंबर 28 देखिए क्या है। तो देखिए इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल जो है, रूल नंबर 28 यह कहता है कि सबसे पहली बात तो ये रूल जो है वो वोल्टेज, यह जो रूल है वो वोल्टेज से संबंधित है। और वोल्टेज क्या होता है पता है आपको? वोल्टेज जो होता है एक इलेक्ट्रिक प्रेशर होता है। वोल्टेज जो होता है एक इलेक्ट्रिक प्रेशर होता है, मतलब कि विद्युत दबाव होता है। और इसको वोल्टेज को किसमें मापते हैं हम? वोल्टेज को वोल्ट में मापते हैं। वोल्टेज को वोल्ट में मापते हैं। और कैसे मापते हैं? दो वायर के बीच में क्या करते हैं, वोल्ट मीटर लगा देते हैं। इस प्रकार से हम वोल्टेज को मापते हैं। देखिए ये रूल कहता क्या है कि ये रूल ये कहता है कि अगर जैसे देखिए इसके अंतर्गत लो वोल्टेज जो होता है 250 वोल्ट से कम का जो वोल्ट होता है वो लो वोल्टेज के अंतर्गत आता है। और जो आपका जो आपका मीडियम वोल्टेज होता है वो 250 से साढ़े छः सौ वोल्ट के अंतर्गत जो वोल्टेज होता है उसे मीडियम वोल्टेज कहा जाता है। और जो आपका हाई वोल्टेज है वो साढ़े छः सौ से तैंतीस के वी तक के वोल्ट को हाई वोल्टेज के अंदर में आता है। और जो आपका एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज है वो तैंतीस के वी से ज़्यादा के वोल्टेज को हम एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज कहते हैं। तो ये जो वोल्ट, ये जो रूल नंबर 28 है ये वोल्टेज से संबंधित है। हमको ये इस नियम से यह पता चलता है कि किस रेंज का वोल्ट किस क्या कहा जाएगा। अगर दो ढाई सौ वोल्ट से कम की वोल्टेज है तो उसको हम लो वोल्टेज बोलेंगे, और ढाई सौ से साढ़े छः सौ वोल्ट के बीच में है तो इसको हम मीडियम वोल्टेज बोलेंगे, और साढ़े छः सौ से तैंतीस के वी तक है तो इसको हाई वोल्टेज कहा जाएगा, और तैंतीस के वी से ज़्यादा है तो इसको एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज कहा जाएगा। तो रूल नंबर 28 यही कहता है। अब देखिए जैसे कि ढाई सौ वोल्ट है तो इससे कुछ कम ज़्यादा भी तो हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है दो ढाई सौ से कम हो, ऐसा हो सकता है ढाई सौ से थोड़ा सा ज़्यादा हो। तो इसमें देखिए एक इम्पॉर्टेंट चीज़ यह है कि जैसे देखिए जो लो वोल्टेज है और मीडियम वोल्टेज है, इनके लो और मीडियम वोल्टेज में क्या हो सकता है, पॉजिटिव या नेगेटिव प्लस माइनस फाइव परसेंट का चेंजिंग हो सकता है। कहने का मतलब ढाई सौ वोल्ट से प्लस माइनस फाइव परसेंट कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है। और जो आपका एंड हाई वोल्टेज है और एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज है, इसमें क्या हो सकता है, प्लस माइनस करके मतलब पॉजिटिव या नेगेटिव साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट का चेंजिंग इसमें हो सकता है। कहने का मतलब साढ़े छः सौ से जो तैंतीस के भी तक है, इसमें बारह परसेंट तक चेंजिंग हो सकता है। तो यह था आपका रूल नंबर ट्वेंटी एट। अब नेक्स्ट रूल देखते हैं। अगला रूल है आपका रूल नंबर ट्वेंटी नाइन। तो ये रूल नंबर ट्वेंटी नाइन जो है, इस नियम के अनुसार क्या होता है, इस नियम के अनुसार लाइन चालक व मशीन जो है इस प्रकार होने होना चाहिए, उस प्रकार से होना चाहिए कि जिस कार्य के लिए उसे बनाया गया है उसको अच्छी तरह पूरा कर सके। और ये लाइन चालक व मशीन जो है आईएसआई मानक के अनुसार होने चाहिए। जब ये चीज़ें आईएसआई मानक के अनुसार होता है तब दुर्घटना की संभावना बहुत कम होती है। कहने का मतलब रूल नंबर ट्वेंटी नाइन ये कहता है कि जो आपके लाइन चालक मतलब कि लाइन कंडक्टर जो होते हैं, या फिर जो कहने का मतलब लाइन कंडक्टर का मतलब कि जो यहाँ पर पोल पे आप लाइन देखते हैं ना, इसी को बोलते हैं लाइन कंडक्टर। तो ये जो लाइन कंडक्टर है और जो मशीन्स आप इंडस्ट्री में स्थापित करते हैं, इंस्टॉलेशन करते हैं, वो इस प्रकार से होने चाहिए कि जिस कार्य के लिए उसे बनाया गया है उसको यह अच्छी तरह पूरा कर सके। और वह जिस कार्य के लिए बनाया गया है उसको अच्छी तरह वह तभी पूरा करेगा जब यह, जब जो आपका लाइन चालक हो या फिर मशीन हो वो आईएसआई मतलब कि इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन के रूल के अकॉर्डिंग हो। तो रूल नंबर ट्वेंटी नाइन यही कहता है कि अगर कोई भी लाइन चालक हो या कोई भी मशीन हो तो उसको आईएसआई मानक के अनुसार वह होना चाहिए। और जब चीज़ें ऐसा आईएसआई मानक के अनुसार होती है तब दुर्घटना की संभावना बहुत कम होती है और सेफ्टी जो होती है कई गुना बढ़ जाता है। तो रूल नंबर ट्वेंटी नाइन आपका यही कहता है।
अब नेक्स्ट रूल है आपका रूल नंबर थर्टी। रूल नंबर तीस देखिए क्या कहता है कि इस नियम के अनुसार सप्लायर को इस बात की संतुष्टि होना चाहिए कि विद्युत सप्लाई के तार, मशीन, लाइन सुरक्षित स्थिति में है और जो भी उपकरण उपभोक्ता के मकान में लगी है वो भी सुरक्षित स्थिति में है और वैद्युत शक्ति जो है सप्लाई के हर हालत में विद्युत शक्ति सप्लाई के हर हालत में योग्य है। सप्लायर इस बात की सावधानी रखेगा कि इन लाइन मशीन से उस भवन में किसी प्रकार का खतरा उत्पन्न न हो सके। कहने का मतलब जैसे कि आप अगर बिजली को यूज़ कर रहे हैं तो आप कंज्यूमर कहलाएंगे, मतलब कि उपभोक्ता कहलाएंगे, और जो बिजली प्रदान करता है उसे सप्लायर बोला जाएगा। तो ये रूल नंबर थर्टी यही कहता है कि सप्लायर को इस बात की संतुष्टि होना चाहिए कि उपभोक्ता के मकान में जो भी उपकरण लगे हैं, जैसे आपके वायर लगे हैं, मशीन लगे हैं, कोई भी लाइंस लगे हैं, तो वो सब सप्लायर इस बात की संतुष्टि कर लेगा कि वो सभी उपकरण जो भी उपभोक्ता के मकान में लगे हैं वो सुरक्षित स्थिति में है और ऐसी स्थिति में है कि उसको हम विद्युत सप्लाई दे सकते हैं। साथ ही सप्लायर जो होगा, जो आपको विद्युत प्रदान करेगा, वो इस बात की सावधानी रखेगा कि इन लाइन जो भी आपके घर में उपकरण होगा या फिर सप्लाई लाइन गया होगा, उससे जो है किसी भी प्रकार का भवन में खतरा उत्पन्न न हो सके। कहने का मतलब ऐसे आप नया बिजली कनेक्शन लेते हैं तो वो सप्लायर होता है, तो वो पूरा चीज़ का सब चीज़ों का जांच करेगा, इसके बाद ही आपको विद्युत सप्लाई देगा। क्योंकि सप्लायर की भी जिम्मेदारी होती है, वो संतुष्ट हो जाना चाहिए कि जहां पर हम सप्लाई दे रहे हैं उससे किसी भी प्रकार का खतरा उत्पन्न न हो सके। ये रूल नंबर थर्टी कहता है। रूल नंबर थर्टी जो है आगे, रूल नंबर तीस आगे यही कहता है कि यदि सर्विस लाइन इस स्थिति में है कि वहाँ कोई व्यक्ति वहाँ तक पहुँच सकता है तो उनको विद्युत रोधित किया जाएगा और सुरक्षा रखा जाएगा। यहाँ पर एक वर्ड आया सर्विस लाइन। तो सर्विस लाइन आपको बता दें क्या होता है, ट्रांसफार्मर से जो आपके घरों तक लाइन आता है उसे सर्विस लाइन बोला जाता है, सेवा लाइन बोला जाता है। तो जो सप्लायर होगा, अगर सर्विस लाइन देखिए जो, जो ट्रांसफार्मर से आपके घरों तक जो लाइट आई है उसे सर्विस लाइन बोलेंगे। अगर सर्विस लाइन इस स्थिति में है कि कोई व्यक्ति वहाँ पर पहुँच सकता है या उस या उसको खतरा हो सकता है, तो सप्लायर क्या करेगा, उसको विद्युत रोधित करेगा, मतलब इंसुलेट करेगा और पूरी सुरक्षा का जिम्मेदारी लेगा। तो ये रूल नंबर तीस यही कहता है कि आपके घरों में जो भी उपकरण लगा होगा जो आपको बिजली प्रदान करेगा वो संतुष्ट हो जाएगा कि जो भी उपकरण आपके घरों में लगे हैं वो बिल्कुल सुरक्षित स्थिति में है और आप सप्लाई देने के योग्य है, मतलब आप सप्लाई, मतलब कि आपको सप्लाई दिया जा सकता है, आपको सप्लाई देने से किसी भी प्रकार का खतरा नहीं होगा। तो ये रूल नंबर थर्टी कहता है। अब देखिए रूल नंबर इकतीस क्या कहता है। हाँ,
अब हम अगला रूल देखते हैं। आपका अगला रूल है रूल नंबर इकतीस। देखिए ये रूल नंबर इकतीस क्या कहता है, यह नियम जो रूल नंबर इकतीस है आपका, यह अर्थिंग से संबंधित होता है। इस नियम के अनुसार जिन कंडक्टर में अर्थिंग नहीं है उसमें एक आयरन क्लैड स्विच अवश्य होना चाहिए तथा यह स्विच जो है एक निश्चित स्थान पर होना चाहिए। अब देखिए जो रूल है इसका मतलब है कि जो भी कंडक्टर, कुछ कंडक्टर ऐसे होते हैं जिसमें अर्थिंग नहीं किया जाता है, तो अर्थिंग अगर नहीं किया गया है उस कंडक्टर में तो वहाँ पर एक iron clad switch, iron clad switch होना चाहिए और ये आयरन क्लैड जो स्विच है एक निश्चित स्थान पर होना चाहिए। अब आपके मन में होगा कि आयरन क्लैड स्विच क्या है, तो देखिए जो आयरन क्लैड स्विच होता है ये दो प्रकार का होता है। एक होता है डी पी आई सी, एक होता है डी पी आई सी, एक होता है T P I C. D P I C जो है इसका मतलब है double pole iron clad switch और टी पी आई सी जो है वह है triple pole iron clad switch. देखिए जो डी पी आई सी होता है, जो
डीपीआईसी। जो डीपीआईसी होता है ये मतलब इसका मतलब है double pole iron clad switch. कहने का मतलब ये जो होता है ये सिंगल फ़ेज़ एसी या डीसी सप्लाई के लिए मेन स्विच का कार्य करता है। आप समझ सकते हैं अगर वहाँ पर अर्थिंग नहीं किया गया है तो मेन स्विच की तरह हम आयरन क्लैड स्विच लगाते हैं। तो डीपीआईसी जो है सिंगल फ़ेज़ एसी या डीसी सप्लाई के लिए मेन स्विच का कार्य करता है। और इसके बजाय जो आपका टीपीआईसी होता है, जो टीपीआईसी होता है ये थ्री फ़ेज़ एसी लाइन के लिए मेन स्विच का कार्य करता है। तो ये आपका रूल नंबर थर्टी वन था। अब अगला रूल है आपका रूल नंबर थर्टी टू, मतलब कि नियम नंबर बत्तीस। तो नियम नंबर बत्तीस क्या कहता है, यह नियम भी अर्थिंग से संबंधित है। इसके अनुसार जहां पर भी अर्थिंग हो वहां पर इंडिकेशन अवश्य लगाना चाहिए तथा कंज्यूमर के स्वयं के एरिया में अर्थिंग होना चाहिए। इसके साथ अर्थिंग को वहीं से स्टार्ट करना चाहिए जहां से सप्लाई स्टार्ट होता है। कहने का मतलब आपका जो रूल नंबर बत्तीस है ये भी अर्थिंग से ही संबंधित है। और इसके अनुसार जहाँ से मतलब कि इस, इसमें ऐसा है कि जहाँ से आप अर्थिंग को स्टार्ट करते हैं वहाँ पर एक इंडिकेशन लगा देना चाहिए ताकि मतलब पता चले कि यहाँ से अर्थिंग को स्टार्ट किया गया है। और कंज्यूमर जहाँ पर सप्लाई लेता है वो उस स्थान पर भी उसके मतलब स्वयं के एरिया में भी अर्थिंग होना चाहिए और अर्थिंग को वहीं से स्टार्ट करना चाहिए जहाँ से सप्लाई स्टार्ट होता हो। तो ये था आपका रूल नंबर थर्टी टू। अब अगला रूल है आपका रूल नंबर तैंतीस। देखिए रूल नंबर तैंतीस क्या कहता है कि मीडियम, हाई व एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज के लिए अर्थिंग अवश्य किया जाना चाहिए और अर्थिंग के रखरखाव व देखभाल की जिम्मेदारी जो होगी उपभोक्ता यानी कि कंज्यूमर की होगी। कहने का मतलब जो आपको अभी हम बताया रूल नंबर शायद ट्वेंटी एट में बताए कि मीडियम, हाई और एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज के रेंज को कहाँ तक माना जाता है। तो ये जो वोल्टेज होते हैं मीडियम, हाई और एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज, इनको क्या करना चाहिए, अर्थिंग इनका अवश्य करना चाहिए। और अर्थिंग का जो जिम्मेदारी होगा, मेंटेनेंस और देखभाल की जो जिम्मेदारी होगी वो कंज्यूमर का होगा। मतलब कि जिस स्थान पर आप सप्लाई लेंगे वहाँ पर आप अर्थिंग करेंगे और अर्थिंग की जिम्मेदारी आप, आपकी होगी। तो ये रूल नंबर तैंतीस जो है, ये रूल नंबर यही कहता है कि अर्थिंग की जिम्मेदारी आपकी होगी और मीडियम, हाई और एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज के लिए अर्थिंग किया जाना चाहिए। अब देखिए रूल नंबर चौंतीस क्या कहता है। रूल नंबर चौंतीस जो है ये कहता है कि इस नियम के अनुसार यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए यदि नंगे मतलब कि बिना इंसुलेटेड, बिना इंसुलेटेड जो वायर होता है उसको नंगा तार बोला जाता है, तो इस नियम के अनुसार यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए यदि नंगे या खुले चालक को लगाया गया है तो किसी भी व्यक्ति का पहुंच वहां तक न होता हो, पहुंच योग्य स्थान पर स्विच लगाया जाएगा ताकि आवश्यकता के समय तुरंत चालक को डेड किया जा सके। यह नियम यही कहता है, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में हमने लिखा है यहाँ पर। इस नियम का मतलब है अगर किसी भी स्थान पर खुला वायर गया, मतलब उस वायर पर किसी भी प्रकार का इंसुलेटेड नहीं है वो वायर, तो उसको मतलब कि निश्चित कर लेना, निश्चित कर लेना है आपको कि वहाँ पर कोई व्यक्ति न पहुँच पाए। अगर वहाँ पर कोई व्यक्ति पहुँच सकता है तो वहाँ पर क्या करिए, एक ऐसा स्विच लगाइए ताकि कभी भी अगर कोई भी व्यक्ति को खुले तार की वजह से इलेक्ट्रिक शॉर्ट लग, शॉक लगता है तो तुरंत हम उस चालक में जो सप्लाई जा रही है उसको हम डेड कर सकें, मतलब कि बंद कर सकें। तो रूल नंबर चौंतीस यही कहता है कि अगर कहीं पर भी खुला चा-, चालक तार है तो यह सुनिश्चित कर लें कि वहाँ तक कोई व्यक्ति न पहुँच पाता हो। अगर ऐसा होता है कभी तो वहाँ पर क्या करना चाहिए, एक स्विच लगा देना चाहिए ताकि आवश्यकता के समय हम जो वायर वहाँ पर वहाँ से गया है उस वायर को हम क्या करें, डेड कर सकें, मतलब कि उसमें विद्युत धारा के प्रवाह, प्रवाह जो प्रवाहित होती है विद्युत धारा उसको बंद कर सकें। तो ये रूल नंबर आपका चौंतीस है। अब देखिए आपका रूल नंबर पैंतीस। रूल नंबर पैंतीस क्या कहता है? रूल नंबर पैंतीस कहता है कि जहाँ पर हाई वोल्टेज या अधिक रेटिंग के ट्रांसफार्मर या लाइन का प्रयोग किया गया हो वहाँ पर खतरे का निशान बनाना चाहिए। पोल पर भी खतरे का निशान बना रहना चाहिए। इनके साथ शर्त यह भी है कि जहाँ जनित्र, मोटर, ट्रांसफार्मर या अन्य किसी स्थान के अंदर है तो उसे, उसे उस घेरे पर एक सूचना पत्र लगा देना चाहिए। आप लोग इस नियम को जानते भी होंगे, लेकिन नियम नंबर पैंतीस है, इसको आपको याद रखना है। ये जो नियम नंबर पैंतीस है ये खतरा के नोटिस से संबंधित है। मतलब कि कहने का मतलब जहाँ पर आप लोग देखेंगे ट्रांसफार्मर रहता है उसको क्या करते हैं, घेरा दिया जाता है और घेर किया जाता है खतरा, वहाँ पर एक ऐसे नोटिस लगा होता है, डेंजर लिखा रहता है। तो इस प्रकार से वहाँ पर होना चाहिए। यह नियम यही कहता है जहाँ पर हाई वोल्टेज या ज़्यादा रेटिंग के ट्रांसफार्मर या जो कंडक्टर है ज़्यादा लाइन का है तो वहाँ पर क्या करना चाहिए, खतरे का निशान बना देना चाहिए ताकि पता चल जाए कि यहाँ पर खतरा है, यहाँ पर नहीं जाना चाहिए। इससे क्या होगा, सुरक्षा बढ़ जाएगा। तो यह नियम यही कहता है। और अगर किसी स्थान पर जनित्र है, मोटर, ट्रांसफार्मर या कोई भी स्थान है तो उसको घेर देना चाहिए। घेर घेरने के बाद एक सूचना पत्र, मतलब कि ऐसे सूचना पत्र आपका कहेंगे ऐसे ऐसे चौकोर टाइप का होता है, या फिर एक आप ऐसे भी देखे होंगे सूचना पत्र एक ऐसे भी लगा रहता है इस प्रकार से, और उसमें लिखा रहता है डेंजर। तो इस प्रकार से सूचना पत्र जो है वहाँ पर लगा देना चाहिए। रूल नंबर पैंतीस यही कहता है कि जहाँ भी खतरा हो वहाँ पर सुरक्षा के लिए एक नोटिस लगा देना चाहिए। अब देखिए आपका रूल नंबर छत्तीस देखते हैं। रूल नंबर छत्तीस देखिए क्या कहता है। रूल नंबर छत्तीस ये कहता है कि जब भी किसी मशीन या जब भी किसी मशीन पर कार्य या तो उस मशीन की जब भी किसी मशीन पर कार्य तो उस मशीन की बॉडी में अर्थिंग का प्रयोग कर चार्ज को डिस्चार्ज कर देना चाहिए। कोई भी व्यक्ति किसी जीवित वैद्युत सप्लाई लाइन या मशीन पर काम नहीं करेगा और कोई व्यक्ति उस उस व्यक्ति की इस काम में सहायता नहीं करेगा जब तक को उसके इसके लिए अधिकार न प्राप्त हो और निरीक्षक से स्वीकृत की हुई सावधानियों का पालन न किया जा रहा हो।
अब देखिए यह रूल यही कहता है नियम 36, अगर आप किसी भी मशीन पर कार्य कर रहे हैं तो उस मशीन का जो मतलब कि जिस मतलब कि उस जो मशीन है, मशीन के बॉडी को क्या कर देना चाहिए, अर्थिंग कर देना चाहिए, ताकि किसी अगर मशीन के बॉडी में करंट आता है तो अगर आप उस मशीन को टच किए हैं तो करंट आपके शरीर में ना लगे, वो अर्थ हो जाए। इसका मतलब यही है किसी भी मशीन के बॉडी को क्या कर देना चाहिए, अर्थिंग कर देना चाहिए। और यह नियम ये भी कहता है कि जो व्यक्ति स्किलफुल है, मतलब जिसको उस मशीन को चलाने के बारे में जानकारी है, वही उस पर काम करेगा। किसी भी व्यक्ति को सहायता के लिए आप उसको वहाँ पर नहीं बुला सकते जब तक कि उसको जब तक उसे अथराइज न किया हो, मतलब जब तक उसे अधिकार न प्राप्त हो वह आपकी सहायता नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि आपको उस मशीन के बारे में कोई जानकारी नहीं है और आपके साथ दुर्घटना हो सकता है। तो कोई भी व्यक्ति हो, अगर वह पहली बात तो अगर जो जो सप्लाई लाइन है, विद्युत सप्लाई लाइन है, जैसे यहाँ से जो सप्लाई लाइन होता है वो अगर जीवित अवस्था में, का मतलब उसमें विद्युत का प्रवाह हो रहा है तो उस प्रकार की मशीन पर कार्य करेगा नहीं और किसी भी व्यक्ति का सहायता नहीं लेगा जब तक कि उसे ऑथराइज्ड न किया गया हो। तो ये रूल नंबर 36 आपका यही कहता है। अब देखिए रूल नंबर 38, रूल नंबर 38 को बताने से पहले एक बात बता दें आपको। देखिए यहाँ पर जो हमने रूल्स बताए हैं ये केवल इंपॉर्टेंट रूल बताए हैं जो कि एग्जाम में आते हैं, और आप आगे कभी भी किसी भी इलेक्ट्रिकल एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे तो ये रूल आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। क्योंकि बुक में देखिए, बुक में बहुत ज़्यादा डिटेल में दिया है, तो मतलब ये पैराग्राफ करके दिया है, तो उसका निचोड़ निकाल के यहाँ पर हमने लिखा है। तो आप अपने नोट्स में या फिर अपने जहाँ पर एग्जाम देने जाएंगे polytechnic का, तो उसमें भी ये चीज़ें लिख सकते हैं। यहाँ पर केवल इंपॉर्टेंट रूल्स बताए हैं, बाकी आपके बुक में जो है रूल नंबर 28 से रूल नंबर 28 से रूल नंबर 93 तक दिया है। तो यहाँ पर हम आपको 23-24 रूल इस वीडियो में बता देंगे, बाकी जो अलग रूल होंगे वो आपको हम नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। और देखिए अब रूल नंबर 38, तो रूल नंबर 38 क्या कहता है, यह नियम जो होता है इंसुलेशन से संबंधित होता है। Motor, generator, transformer, electric spray आदि में उचित इंसुलेशन किया जाना चाहिए और उन्हें टूटने फूटने से बचाने का प्रबंध हो। कहने का मतलब जो आपका इंसुलेशन से संबंधित यह नियम है, तो जो आपके मोटर, जनरेटर, ट्रांसफार्मर हो गए, इनको क्या करना चाहिए, इनके वायर्स को उचित इंसुलेशन किया जाना चाहिए। रूल नंबर 38 यही कहता है। अब देखिए आपका अगला रूल है रूल नंबर 42, मतलब नियम नंबर 42। तो नियम नंबर 42 देखिए क्या कहता है कि मशीन को इस प्रकार से डिजाइन किया जाना चाहिए कि उस पर रेटेड वोल्टेज से अधिक वोल्टेज अप्लाई करने पर उसका इंसुलेशन न जले तथा मशीन खराब न हो। अब इस रूल को अगर बिल्कुल अच्छे से समझाएं आपको, इसका मतलब यही है कोई भी मशीन जब आप डिज़ाइन करते हैं तो उसको इस प्रकार से डिज़ाइन करें, जैसे मान लीजिए उसको हमने डिज़ाइन किया कि 5 एम्पियर करंट तक ये सहन करेगा, इसके बाद ये जल जाएगा। तो ऐसा डिज़ाइन नहीं करना चाहिए जब भी इसको डिज़ाइन करें, ताकि ये थोड़ा सा अगर पाँच एम्पियर है, अगर इसको ज़्यादा करंट मान लीजिए दस एम्पियर मिलता है तो यह जले ना, ठीक है। तो मतलब कि उसका मतलब कि जितना रेटेड रेटेड वोल्टेज या रेटेड करंट जितना है उससे दो गुना ज़्यादा बनाना चाहिए। तो इस प्रकार से हम क्या हो सकते हैं, जो ओवर वोल्टेज या ओवरलोडिंग की अवस्था से बच सकते हैं। तो उसका मशीन का जो इंसुलेशन होगा वो जलेगा नहीं और आपका मशीन जो होगा वो ख़राब नहीं होगा। तो रूल नंबर 42 यही कहता है कि मशीन को इस प्रकार डिज़ाइन किया जाना चाहिए कि उस पर रेटेड वोल्टेज से अधिक वोल्टेज अप्लाई करने पर उसका इंसुलेशन न जले तथा मशीन ख़राब न हो। तो जब रेटेड वोल्टेज से अधिक वोल्टेज अप्लाई करने पर अगर नहीं जलेगा तो इसका मतलब यही है कि उसका रेटेड वोल्टेज अगर 20 वोल्ट है तो उसको 40 वोल्ट के लिए डिज़ाइन किया जाएगा। अब हम देखते हैं रूल नंबर 43। तो रूल नंबर 43 क्या कहता है कि इलेक्ट्रिक्स इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन, जनित्र केंद्र और घिरे हुए स्टेशनों में उपयुक्त स्थान पर वैद्युत से लगी हुई आग को बुझाने के लिए अग्निशामक यंत्र होना चाहिए तथा सूखी रेत से भरी बाल्टी भी रखना चाहिए। ये तो बिल्कुल अच्छा रूल है और बहुत सी इजी लैंग्वेज में लिखा भी गया है यहाँ पर कि जो रूल नंबर 43 है यही कहता है कि जब इलेक्ट्रिक सब स्टेशन में आग अगर लग जाता है गलती से, उस तो आग बुझाने के लिए अग्निशामक यंत्र होना चाहिए तथा जो आप एक बाल्टी होनी चाहिए उस बाल्टी में सूखा रेत भरा हुआ हो रखा जाना चाहिए, ताकि किसी भी अगर अनिश्चितता की वजह से अगर लग जाता है आग तो उसको बुझाने के लिए उपयुक्त जो यंत्र है वो होना चाहिए। तो रूल नंबर 43 यही कहता है। अब देखिए आपका रूल नंबर 44, ये भी बहुत ईजी रूल है। रूल नंबर 44 ये कहता है कि electric sub station, switching sub station में वैद्युत झटका खाए हुए व्यक्ति की चिकित्सा के संबंध में ट्रीटमेंट का चार्ट होना चाहिए। कहने का मतलब जैसे आप एक सब इलेक्ट्रिक सब स्टेशन में जाते हैं तो वहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से ऐसे कई जगह चार्ट लगे हुए दिख जाते होंगे। उस चार्ट में यही लिखा रहता है कि अगर आपको ये हो जाता है तो इस प्रकार का उपचार करें, अगर आपको विद्युत झटका लग जाता है तो इस प्रकार का उपचार करें। तो वहाँ पर ट्रीटमेंट का एक चार्ट लगा होना चाहिए। जिस प्रकार से आप किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाते हैं तो वहाँ पर आप जहाँ पर दीवारों पर एक चार्ट लगा होता है कि इस प्रकार का वो होना चाहिए, इस प्रकार का नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से इलेक्ट्रिक सब स्टेशन में भी विद्युत से संबंधित अगर किसी व्यक्ति को विद्युत झटका लग जाता है तो उसके लिए क्या उपचार होना चाहिए, प्राथमिक उपचार, उसका एक चार्ट लगा होना चाहिए। अब देखिए अगला नियम है आपका, अगला नियम है रूल नंबर 45। रूल नंबर 45 देखिए क्या कहता है। रूल नंबर 45 क्या कहता है कि वैद्युत संस्थापन, फिटिंग आदि कार्य स्टेट गवर्नमेंट द्वारा पंजीकृत व्यक्ति के द्वारा होना चाहिए। कहने का मतलब अगर कहीं पर भी आप इलेक्ट्रिक सब स्टेशन हो गया या फिर किसी मशीन का संस्थापन इंस्टॉलेशन करते हैं तो किसी ऐसे आम व्यक्ति के द्वारा वो नहीं होना चाहिए, वो गवर्नमेंट से उसको ऑथराइज किया जाना, मतलब कि गवर्नमेंट द्वारा वो पंजीकृत व्यक्ति होना चाहिए ताकि उसको पूरी नॉलेज हो, तभी उस स्थान पर वह इलेक्ट्रिक सब स्टेशन का या किसी भी चीज़ का स्थापन करेगा तो दुर्घटना की संभावना बहुत कम रहेंगी। तो इसीलिए इसमें नियम बनाया गया है कि जब भी अगर कोई वैद्युत संस्थापन, फिटिंग आदि जो कार्य होता है उसको स्टेट गवर्नमेंट द्वारा पंजीकृत व्यक्ति के द्वारा किया जाना चाहिए।
अब देखिए इसमें जो आपका अगला रूल है, नियम नंबर छियालीस, नियम नंबर देखिए छियालीस क्या कहता है, नियम नंबर छियालीस यही कहता है कि किसी भी विद्युत संस्थापन के निरीक्षण का टाइम जो है पाँच साल से अधिक नहीं होना चाहिए तथा इसका चार्ज उपभोक्ता के द्वारा ही किया जाना चाहिए। कहने का मतलब जो इलेक्ट्रिक सब स्टेशन हो गया, कोई भी चीज़ हो गया, तो उसको स्थापना के बाद मतलब कि उसका जब इंस्टॉलेशन कर देते हैं तो उसके बाद क्या होता है, पाँच साल से पहले ही उसका क्या कर देना चाहिए, उसका इंस्पेक्शन मतलब कि निरीक्षण करना चाहिए, क्या चीज़ें ख़राब हुई क्या नहीं हुई। तो अगर मेंटेनेंस की ज़रूरत है उसमें मेंटेनेंस करें, अगर रिपेयर की ज़रूरत है रिपेयर करें, तो उसका चार्ज जो होगा वो उपभोक्ता कंज्यूमर इसको पे करेगा। ये नियम यही कहता है कि निरीक्षण का टाइम मतलब देखने का, देखभाल करने का जो टाइम है वो पाँच साल से ज़्यादा नहीं। ऐसा नहीं है कि एक बार आप किसी भी चीज़ का इंस्टॉलेशन कर दिए तो दस साल बाद उसका मेंटेनेंस करेंगे, दस साल बाद उसका निरीक्षण करेंगे, तो हर पाँच साल पे, पाँच साल के पहले आपको निरीक्षण करना है। तो रूल नंबर फोर्टी सिक्स यही कहता है। अब देखिए अगला नियम है आपका रूल नंबर forty seven. Rule number forty seven कहता है कि जब तक सप्लायर के पूरी तरह से जांच न कर ली जाए तब तक उसके द्वारा विद्युत का कनेक्शन नहीं दिया जाना चाहिए। यदि वो पूरी तरह से संतुष्ट न हो तो कनेक्शन देने से मना भी कर सकता है। सप्लायर उपभोक्ता को समस्या या फॉल्ट को सही करने के निर्देश देगा। कहने का मतलब जो है, तब जो आपको विद्युत सप्लाई प्रदान करे, जैसे आप अगर विद्युत का उपयोग करते हैं तो आप कंज्यूमर कहलाएंगे, तो सप्लायर आपको तभी विद्युत का कनेक्शन देगा जब तक वो पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हो जाता। मतलब सब चीज़ें देख लेगा कि आप अर्थिंग की व्यवस्था कर सकते हैं और भी जो चीज़ें हैं दुर्घटना से बचने के लिए भी सब कुछ कर सकते हैं। तो मतलब कि पूरी तरह सप्लायर जब तक संतुष्ट नहीं होगा तब तक आपको वो विद्युत का कनेक्शन नहीं देगा। और अगर विद्युत का कनेक्शन नहीं देता है तो आपको बताएगा कि उपभोक्ता का मतलब कंज्यूमर अगर आप हैं तो आपको बताएगा कि जो भी दिक्कत है उसको सही कर लीजिए, इसके बाद ही आपको सब, इसको बाद ही आपको कनेक्शन दिया जाएगा। तो ये नियम यही करता कहता है कि सप्लायर को पूरी तरह से जांच कर लेना चाहिए विद्युत का कनेक्शन देने से पहले। अब देखिए आपका अगला नियम है, अगला नियम रूल नंबर 48। रूल नंबर 48 क्या कहता है कि यदि लीकेज करंट का मान रेटेड करंट के one upon five thousand, five thousand के मतलब कि एक बटे पाँच हज़ारवें भाग से अधिक है तो सप्लायर सप्लाई देने से मना कर सकता है। तो कहने का मतलब जो लीकेज करंट है, जहाँ पर आप विद्युत सप्लाई ले रहे हैं कंज्यूमर के, अगर लीकेज करंट का मान जो है एक बटे पाँच हज़ारवें भाग से ज़्यादा है तो जो सप्लायर होगा वो सप्लाई देने से आपको मना कर सकता है। ये रूल नंबर 48 कहता है। अब देखिए रूल नंबर 50, रूल नंबर 50 देखिए क्या कहता है। रूल नंबर 50 ये कहता है कि उचित परिपथ वियोजक का प्रयोग किया जाना चाहिए। विद्युत रोधी पदार्थ ऐसा होना चाहिए जो कि पर्यावरण प्रभाव से मुक्त हो, किसी भी लाइव तार को खुला नहीं छोड़ना चाहिए। कहने का मतलब उचित सर्किट ब्रेकर का आपको प्रयोग करना है जब आप सप्लाई लेंगे, और विद्युत रोधी पदार्थ मतलब कि जो आप वायर लेंगे उसका इंसुलेशन इस प्रकार से होना चाहिए कि पर्यावरण प्रभाव मतलब कि बारिश से, नमी से या आंधी तूफान से वो इस प्रकार के प्रभाव से मुक्त हो और किसी भी लाइव वायर मतलब वायर को आपको खुला नहीं छोड़ना चाहिए। ये आपका रूल नंबर 50 कहता है।
तो देखिए इसमें अब आपका अगला रूल है रूल नंबर छप्पन। रूल नंबर छप्पन कहता है कि स्टार मतलब कि star connection, star three phase four तार कनेक्शन में न्यूट्रल वायर को अर्थ किया जाना चाहिए। न्यूट्रल को सही तरीके से जांच लिया जाना चाहिए, सभी इक्विपमेंट के फ्रेम को अर्थ किया जाना चाहिए। अब देखिए इसका मतलब क्या है कि जो star three phase three phase four wire का जो कनेक्शन होता है उसमें न्यूट्रल वायर को अर्थ करना है। ये रूल नंबर 56 कहता है कि थ्री फेज फोर वायर का जो स्टार कनेक्शन होता है उसमें न्यूट्रल वायर को अर्थ किया, किया जाना चाहिए और जो न्यूट्रल वायर हो उसको सही तरीके से जांच लिया जाना चाहिए। और जो भी इक्विपमेंट लगे हैं उसके फ्रेम को, जैसे कि आपका मशीन हो गया या कोई भी उपकरण हो गया, उसके फ्रेम को अर्थ किया जाना चाहिए ताकि किसी भी प्रकार की दुर्घटना हो तो उसमें जो इलेक्ट्रिक करंट है वो अर्थ अर्थिंग के माध्यम से पृथ्वी में चला जाए और उस व्यक्ति को करंट ना लगे। इसलिए नियम आपका नियम नंबर 56 यही कहता है। अब देखिए अगला नियम है आपका रूल नंबर पचहत्तर। रूल नंबर पचहत्तर कहता है कि ओवरहेड लाइन जहाँ पर भी कनेक्ट हो वहाँ मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो है उसके नॉर्मल स्ट्रेंथ से 95% कम ना हो। कहने का मतलब जो ओवरहेड लाइन आप इस प्रकार से देखते हैं जहाँ पर भी कनेक्ट हो ऐसे वायर्स गई होती हैं उसका जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ है वो नॉर उसके नॉर्मल स्ट्रेंथ से पंचानवे परसेंट कम ना हो। ये रूल नंबर सिक्सटी सेवेंटी फाइव आपका कहता है। अब देखिए इसमें आपका अगला नियम है, अगला नियम है रूल नंबर 85। रूल नंबर 85 क्या कहता है कि विद्युत वितरण लाइन में दो खंभों के बीच की अधिकतम दूरी सड़सठ मीटर यानी कि 220 फीट होना चाहिए ट्रांसमिशन लाइन में प्रयुक्त टावर के अतिरिक्त। कहने का मतलब जो आप जो इलेक्ट्रिक पोल देखते हैं, जैसे यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक पोल लगा होता है, फिर एक यहाँ पर लगा होता है, तो आप ये ध्यान मान के चलिए जो नियम का जो नियम कहता है इन दो पोल के बीच की दूरी जो होनी चाहिए वो सड़सठ मीटर होना चाहिए, मतलब कि 220 फीट होना चाहिए। और ये इसमें क्या कहता है, ट्रांसमिशन लाइन में जो टावर होते हैं उसके अलावा जो ट्रांसमिशन लाइन वाला टावर कहने का मतलब जहाँ से विद्युत का उत्पादन होता है वहाँ से इस प्रकार का आप पोल देखते होंगे, कुछ इस प्रकार से ऐसे लगा होता है। तो इस वाले टावर की बात नहीं हो रही यहाँ पर, यहाँ पर जो ये पोल आप देखते हैं इस पोल की बात की जा रही है। तो जो दो बीच उनके बीच की जो दूरी होनी चाहिए वो सड़सठ मीटर होना चाहिए। ये रूल नंबर 85 कहता है। अब देखिए आपका अगला नियम है रूल नंबर 19। रूल नंबर 19 है कि यह नियम जो होता है रूल नंबर 90 मतलब नियम नंबर नब्बे, यह कहता है कि यह नियम तो पहली बात तो अर्थिंग से संबंधित होता है और लाइन में 1.6 मीटर में 4 अर्थिंग पॉइंट, लाइन में 1.6 मीटर में 4 अर्थिंग पॉइंट होना चाहिए, स्टे वायर ज़मीन से 3 मीटर तक इंसुलेटेड हो। तो इसको आपको कम समझ में आया होगा, जब आप इसको ड्राइंग पढ़ेंगे तो इसमें आपको समझ में आ जाएगा कि एक 1.6 मीटर में 1.6 मीटर में 4 अर्थिंग पॉइंट होना चाहिए और यह स्टे वायर जो है ज़मीन से 3 मीटर तक इंसुलेटेड हो। तो ये आपका रूल नंबर 90 था। तो आज की इस वीडियो में हमने इतने रूल्स को कवर किया।
तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि indian electricity rule क्या है। इसको देखिए, आप जब बार बार रिपीट करके पढ़ेंगे तो इसमें रूल्स याद करने होते हैं। एग्जाम में आप जब भी यूपीपीसीएल के एग्ज़ाम या कोई भी कोई भी इलेक्ट्रिकल टाइप के एग्ज़ाम देंगे तो इसमें आपको पता चलेगा कि इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें मैंने सारे रूल को नहीं कवर किया है क्योंकि ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाता है, तो जो बाकी बचे हुए रूल हैं वो हम अगले वीडियो में कवर कर लेंगे। तो इसी के साथ अब हम ये आप आज का ये टॉपिक आपका समाप्त होता है। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में इसी का पार्ट टू लेके, पार्ट टू में और कुछ और जो नियम है उसको बताएंगे।